आज हम बना रहे हैं बटर गार्लिक चिकन हम चिकन इस्तमाल करें साड़े 600 ग्राम और छोटे तुकुड़ों में काटा गया है हड़ी में स्वाद होता है इसलिए हम हड़ी का इस्तमाल कर रहे हैं अ है एक चांमच जिंजर गालिक पेस्ट एक ही चंमच क्रस्णिया हुआ काली मिच डलते हैं स्वादनुस्तार नमक और चिकन को मैरिनेट करने से चिकन पेपर कॉन नमक और जिंजर गाली को अच्छे से अब्जॉर्ब कर लेगा और इसे हम थोड़ेंगे आधे गंटे के लिए आज की हमारी इस डीस के लिए हमें बनाना है चिकन स्टॉक तो मैं एक पॉट में ले रहा हूं पानी 1.5 लीटर पानी और हम डालें कुछ चिकन बोंस आपके पास जीस तरह का भी पीस है आप लेलें टॉक में उबाला गया है और साइडों में ज्हाग आएगा जिसे हमें बाहर निकाल लेना है अब हमें डालना है दो तेज पत्ते तीन लहसुन की फलियां लिए उसको कोट कर डाल रहें एक अधरक का टुकड़ा एक हरी मिर्च और एक मीडियम साइज प्याज साथ में मिलाएंगे कुछ काली मिर्च के दाने और स्टॉक को बनने देते हैं अधा गुंट का समय हो गया है और जीकन अच्छे से मेरेनेट हो गया तब तक हम सारे चिकन को देस्ट कर लेते हैं हमने अपने सारे चिकन को कोट कर लिया है मैदा से अब हम इसे डिप फ्राइट करेंगे ध्यान लखीए का तेल बहुत जादा गरम नी होना चाहिए और ठंडा भी नी एक बार में उतने ही फ्राइए करेंगे जितना हम कर सकते ह अब डालते हैं हमें हिलाना नहीं है थोड़ा वेट करेंगे तो मैं चिकन को दो बैचेज में फ्राइब कर रहा हूं चिकन में कलर आने तक हमें इसे फ्राइब करना है हम इसे सौते भी कर सकते हैं पैन में यह रेखिए चिकन में जब कलर आए और कितना अच्छा सुना रह तब निखाल देंगे और हम निकाल देंगे परफेरेटेटे में इसको क्रिस्पी करेंगे बाद में तब तक हम बटर गालिक सॉस बना लेते हैं थोड़ा सा तेल जिसमें चिकन को फ्राई किया था अब लेंगे 100 ग्राम बटर यह डीस्क बटर में बनेगी बटर मेल्ट हो रह इसे भी साथ में भूनेंगे यहां पर हम डालेंगे क्रास पेपर कॉन और मैं डालाओं डेर्ड छोटे चमच चला लेते हैं मैदा यहां चमच है मैदा का इस्तमाल हम थीकिनिक एजेंट के तौर पर कर रहें तो थोड़ा सा भूल लेते हैं अब हम डालने स्टॉक जो हमने प्रमच इस अगया हम चत्राइबर कर लेते हैं व्हम चेकन गया तो नार्ण कर लेगा त्छिकन को लिए मिलाथे साथ में अब हम डालना है और अगेनों सीजनिंग फ्रेस अगेनों हो तो आप डाल सकते हैं या फिर आप सीजनिंग के इस्तमाल कर लें अब लाश में डालेंगे स्वाद अनुसार नमत और आप इसका टेक्श्चर देख सकते हैं कितना परफेक्ट अच्छा दिख रहा है और ये काफ रहन पस्पड़ रहा है